हाई गाइस वैलकम बैक टू मैं हो नीरू आज मैं आपसे शेयर करने वाली प्रेग्नेंसी की तौरान जांगो में क्यों दरद होता है कमर में क्यों दर्द होता है इन दर्द से आप कैसे पता लगा सकते हैं कि बीबी वाई है या फिर बीबी गाल है तो चलिए आज का वीडि मेरा होसला बहुत जादा बढ़ता है आप लगों का लाइक देखuddhe boy तो प्लीज लाइककर दिया करो प्लीज शियर भी कर दिया کरो सब्थे पहले हम बात करेंगे कि कमर में धर्भ पने जनेरली हर लेडिस को होता है लेकिन अधिक तर वह लेडिस को होता है चिंहों बेबी बॉय कंसीव किया होता है क्योंकि मैं जब प्रेगनेंट थी तो मेरे भी कमर में बहुत जादा पेंड रहता था उल टाइम उटने में बैठने में बहुत जादा पेंड रहता था और वहीं पे एक मेरी फ्रेंड भी प्रेगनेंट थी उसने भी बेबी बॉय को से तो डॉक्टर भी बोलते हैं कि नॉर्मल आप अप कर सकते हैं बहुत ही बैस होता है बहुत बैस्ट योगा और तो आपको कोई साइड एफेक्ट भी नहीं होगा और कोई प्राब्लम भी इनी होगा बाबू को को जो भी है तो आप योगा कर सकते हैं एज अब हरकी-हली कि आप वाकिंग कर सकते हैं जैसे कर लिया करती थी मैं बहुत लेट मॉर्निंग परसन हो तो मैं बहुत जल्दी नहीं जग सकती हूं लेकिन अब तो यार मुझे जगना पड़ता है क्योंकि बाबु इतना रोता है और परेशान करता है उसको है सुबह जगना रहता है छोड़ी इन सब बातों को हम लोग बहु कि मैं मौनिंग परसन नहीं हूं तो अगर आप मौनिंग में जग जाते हैं जल्दी जग जाते हैं तो मौनिंग में बेस्ट है आप वॉकिंग कर सकते हैं योगा कर सकते हैं मौनिंग का टाइम बहुत अच्छा होता है आप मौनिंग में कर सकते हैं मुझे बहुत जादा milestone से होता था लेकिन कुछ कज चीजेंग हो सकती है तो सब यह ता फॉस्ट ट्राइमेस्टर से ही मुझे बोला करते थी की मेरे कमर में बहुत जादा पीन रहता है वहीं पहें जाके कमर में पीन स्टार्ट हुआ था और जांगो में क्रैम कभ होते हैं तो पैरों में दर्द आपका जब वेट गेन हो जाता है सेकंड ट्राइमेस्टर की मुझे लगता है इंड इंड से आपकी पैरों में दर्द स्टार्ट हो जाता है क्योंकि मुझे भी पैरों में क्रेंप्स बहुत गंदी वाली क्रेंप्स होती थी जब मैं सोती थी तो ना में हो सकती थी ना में जग पाती थी और उस टाइम पे तो वाश रूम मतलब बार जाने की जोएद परती है 15 मिनट में आपको लगेगा कि वाश रूम जाना ही है रात को भी चैन नहीं मिलता है। रात को भी बहुत गंदी वाली Cramps होती थी। क्योंकि बाद उठने में पता चलता हैं लैफ्ट नहीं हो सकती थे। उस टाइं पर बहुत गंदा वाला Cramps होता है। और मेरे राइट किसी नहीं मुझे मुझसे पूछा था कि आपके कौन सी जांगों में जादा पेन होता था तो मेरे राइट जांगों में बहुत जादा पेन होता था बहुत जादा गंदा वाला क्रैंप्स होता था जब मैं जगती थी या फिर जब मैं मतलब एक बहुत बड़ा टास्क लगता था लगत हता था कि अपना काम कैसे कोई करता है कि आपना काम कैसे कोई करें क्योंकि बाड़ि बिल्कुल यह नहीं करता है जैसे जैसे आपकी बच्ची वेट बढ़ता जाता है तो उसकी बाद आपको बहुत जादा हैवी लगने लगता है मतलब अपना जो प्रेशनल काम्हे ayin वह भी आपको बहुत बड़ा लगने लगता है कि कैसी होगा और उस समय बहुत ज़ादा, वाष्म जाने की जौट परती है, तो बहुत गंदे वाले, क्रेंप सोते हैं उसTime पे, उसे में यह होता है कि आप सीधा लेट हैंने सकते हैं, सीधा सों नी सकते हैं, क्योंकि बेबी को प्राबलम होता है सीधा सोने में, तो या है आप left सोएंगे या फिर right सोएंगे तो left-right सोने पर पैर के ऊपर पैर आता है और पीड को वजह जो है बहुत जादा होता है जिसका वजह से आपको cramps आते हैं तो यह normally है यह सब के साथ होता है जिसकाедा बेभी का weight होता है उसको जादा आता है और जिसका थोड़ा कम तो मेरे बहुत जादा बहुत जादा बाएंड दो FE keटमे कंचीव करता है उसको मेरे बहुत जादा ऐंडा और मेरे बहुत बॉय जादा कर आ यह तो मेरे December printer कंचopardy । में मुझे पेण सप्तार नहीं थे स्टार्ट ड़मेस्ट नहीं तरिव मेरे पेट में धी पेन रहता पैल्वी के रिया में भी प्राबलम होती थां कि हर जगह पेंट सट हो जाता है आपके बोडी में पेट पार में लग जाता है कि और घुटनों में भी कई के तो problem होता है last trimester में जाते जातें बहुत किसी के पैरों में swelling हो जाती है बट मेरे पैरों में झालता है कि अगर टार कोई करता है pregnant lady तो उसके पैरों में swelling हो जाती है अगर आप Baby boy семьeken करने तो आपके पैरों में कैसी नहीं होगी अक्योंकि मेरा बाइबार हुआ है और मेरे पैरों में स्वेलिंग नहीं थी तो हां बोल सकते हैं कि याएंट में यह ग HP ब्लिच सब्सक्राइब स्वेलिव नहीं होता है वह बीपी की वज़दे से भी हो सकता है क्योंकि मेरे जब सिर में धर्द रहता था तो मेरा जब बीपी हाई होता था है तो अब जल्दी से जल्दी अपने कुछ ऐसी जानकारी जो अगर प्रेग्नेंट है तो आपके साथ भी हो रही होगी तो यह कुछ ऐसी बाते हैं जो कोई छाती है उनल्मल और फिर घबरा जाती है चोटी छोटी बात थोड़े थोड़े देर रूक जाते हैं तो घबराने वाली कोई बात नहीं अगर लगातार वह चलते रहता है तब आप अपने डॉक्टर से जाके बात कर सकते या फिर कॉल पर बात कर सकते जैसे भी आपके डॉक्टर एवलेबल है वैसे आप बात कर सकते हैं तो आपको वीडियो कैसी लगी अगर पसंद आई होगी तो मेरी वीडियो को थंब सब देना विल्कुल न भूले सब्सक्राइब किजिए नीरू ब्यूटीफुल कॉर्णर को और ज्यादा ज्यादा शेयर कीजिए तैकि हम लोग बहुत जल्दी यूटूब फैमिली हम लोगों का बड़ा हो जाए हम लोगों के फैमिली में बहुत स सब्सक्राइब कर दें और फिर मिलते हैं और आपका कोई कोशन होगा तो जरूर लिखी का नीची कमेंट बॉक्स में क्या क्या कोश्चन से और आप नेक्स्ट वीडियो कि सीज़ पर कौन से टॉपिक पर आप देखना चाहते हैं तो प्लीज आप मुझे कमेंट बॉक्स मे झाल